नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, जिला स्तर का नया वैकेंसी निकल करके सामने आया है। संविदा आधारित वैकेंसी होने वाला है। इसमें किसी भी प्रकार का परीक्षा नहीं होगा, आपका जो सिलेक्शन होगा वो इंटरव्यू बेसिस पर होगा। तो चलिए डिटेल में जानते हैं क्या है वैकेंसी, किस जिले में निकला है, किस प्रकार आपको अप्लाई करना है, कब से कब तक लास्ट डेट है और कितना सैलरी मिलेगा, सारी चीज़ों को डिटेल में चर्चा करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दे। सामने के बेल का आइकन को भी प्रेस करके रख सकते हैं, क्योंकि आप सभी को पता होगा झारखंड में किसी भी प्रकार का जॉब रिलेटेड अपडेट आता है या फिर job related news आता है, उसका वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलता है। अगर आपने इस वीडियो को देखना शुरू कर चुका है लेकिन फिर भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे। तो चलिए इन्हीं सब बातों के साथ आज के ऑफिशियल नोटिस पर आते हैं। देखिए दोस्तों, आदर्श विद्यालय योजना अंतर्गत जिले के उत्कृष्ट विद्यालयों एवं प्रखंड स्तरीय आदर्श विद्यालयों में संविदा आधारित शिक्षकों के चयन हेतु आवश्यक सूचना है, उसी से संबंधित यह वैकेंसी निकल करके सामने आया है। सारे डिटेल पे चर्चा करेंगे, वीडियो के अंत तक बने रहें, आपको सारे प्रकार के डिटेल यहाँ पे प्राप्त होंगे। जैसे कि आप सभी देख पा रहे होंगे, पीजीटी का यहाँ पे टोटल वैकेंसी 47 है, जबकि Tgt शिक्षक के लिए यहाँ पे देख पा रहे होंगे टोटल वैकेंसी 57 है। ठीक है, अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो स्नातकोत्तर प्रशिक्षित अर्थात कि पीजीटी शिक्षक के लिए यहाँ पे देखिए आपका स्नातकोत्तर डिग्री होना चाहिए, 50% मार्क्स मांगा गया है। अगर आप एसटी एससी से बिलोंग करते हैं तो 45% मार्क्स अगर है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे देखिए बीएड का डिग्री होना आवश्यक है। स्नातक स्तरीय शिक्षक अर्थात कि Tgt शिक्षक के लिए देखिए यहाँ पे स्नातक का डिग्री होना चाहिए मिनिमम, और साथ में देखिए यहाँ पे आपको 45% मिनिमम मार्क्स मांगा गया है। अगर आप एस टी एस सी से बिलोंग करते हैं तो 40% मार्क्स से तो भी आप भर सकते हैं, और साथ में आपका बीएड का डिग्री यहाँ पे होना चाहिए। ठीक है, उम्र सीमा की अगर बात करें तो 21 साल से 55 वर्ष की स्टूडेंट यहाँ पे भर सकते हैं। उम्र का आकलन 31/12/2022 के अनुसार होगा, और जो आपको आरक्षण मिलता है सामान्य जो भी झारखंड के एग्जाम्स में आरक्षण मिलते हैं उसी प्रकार यहाँ भी आरक्षण रोस्टर का पालन किया जाएगा। संविदा आधारित शिक्षकों की यहाँ पे मासिक मानदेय है, और यहाँ पे देखिए पीजीटी शिक्षक के लिए आपको 27,500 का मासिक मानदेय प्राप्त होगा, और Tgt शिक्षक अर्थात कि स्नातक स्तरीय शिक्षक के लिए 26,200 का यहाँ पे, माफ़ कीजिएगा, 26,250 का मानदेय आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। चयन का प्रक्रिया यहाँ पे देख पा रहे होंगे, साक्षात्कार के आधार पर होगा, साथ में व्यावहारिक कक्षा अवलोकन के द्वारा आपका चयन किया जाएगा। चयन हेतु यहाँ पे देखिए निर्देशित दिए गए हैं कुछ कुछ शर्तें, इसको आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा। इस नोटिस को आप ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर जा कर के आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे ये नोटिस दे दूंगा और नोटिस के साथ ही आपको फॉर्म भी अटैच मिल जाएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों, आवेदन करने का यहाँ पे प्रक्रिया दिया गया है। योग्य अभ्यर्थी द्वारा विहित प्रपत्र में जिला शिक्षा पदाधिकारी सह जिला कार्यक्रम पदाधिकारी समग्र शिक्षा कोडरमा समाहरणालय भवन दूसरी तल्ला कोडरमा में आपको अपना जो फॉर्म है उसको भर करके अच्छी तरीके से उसको भरिएगा। जितने भी क्वालिफिकेशन है उसको अच्छे तरीके से भरने के बाद जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स है उसको साथ में अटैच कीजिएगा, और कहाँ पर भेजना है उसका एड्रेस यहाँ पर दिया गया है। और आपको पंद्रह चार दो हज़ार से पहले भेज देना है, ठीक है। यहाँ पे डेट देखिए, लास्ट डेट है पंद्रह चार दो हज़ार तेईस। सभी प्रकार की जानकारी आप Koderma dot N I C dot in पर जा कर के हासिल कर सकते हैं और इस नोटिस को भी डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में इस नोटिस के साथ जो फॉर्म अटैच रहेगा उस फॉर्म को आपको प्रिंट करके निकाल लेना है और जितने भी डिटेल है उसको अच्छी तरीके से आपको भर लेना है, ठीक है। मैं आपको फॉर्म दिखा देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे आपको एक सौ रुपया के डिमांड ड्राफ्ट बनाना होगा जो कि payable at D E O cum D P O S S A Koderma के नाम से बनाना होगा। अगर आप एस टी एस सी से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे देखिए पचास रुपये का डिमांड ड्राफ्ट आपको बनाना होगा। याद रखेंगे डिमांड ड्राफ्ट भेजने से पहले उसको यहाँ पे क्रॉस कर दीजिएगा, डिमांड ड्राफ्ट में इस प्रकार से क्रॉस लगा दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे साफ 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 लिखा हुआ है आवेदन शुल्क क्रॉस डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा ही आपको यहाँ पे पे करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, इस फॉर्म को आपको डाउनलोड कर लेना है और यहाँ पे जो भी डिटेल मांगा गया है अच्छी तरीके से आपको फिल कर लेना है। एकेडमिक डिटेल भरने के समय अच्छी तरीके से याद रखिएगा, गलती नहीं कीजिएगा। यहाँ पे जितने भी आपका मार्क्स आया है, जैसे कि टेंथ में या फिर ट्वेल्थ में, उसके बाद ग्रेजुएशन में, पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपने किया है तो यहाँ पे डिटेल भरिएगा। साथ में यहाँ पे देखिए प्रोफेशनल डिग्री का भी सारे क्वालिफिकेशन भरना है। अगर किसी प्रकार का एक्सपीरियंस है, जैसे कि सीटेट या फिर जेटेट वगैरह आपने पास किया है तो यहाँ पे एक्सपीरियंस में डाल सकते हैं, ठीक है। तो इस फॉर्म को आप डाउनलोड कर लीजिएगा, नीचे Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप कोडरमा के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। इसी प्रकार विभिन्न प्रकार के job related news या फिर वैकेंसी रिलेटेड कोई भी अपडेट चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए। आज की इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। bound2education family के साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।